नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे इसी उटी चानल दोस्तों आज जो हम बात करने वाले हैं बहुत सुन्दर बात करने वाले हैं तो वीडियो को लाइक चानल को सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा कि ऐसी ऐसी अच्छी जनकारी जो है आप लोग के पास में डैरेट मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों यह देख रहा है दही यह दूध है दूध तो इसको आग पर देख लिजे सही तरह से चुल्हा पर रख दिया है देखिए इसमें थोड़ा सा और इसमें थोड़ा सा लकरी लगा दिया है एकदम धीमी आच पर यानिकी खाना बन इसको तूद को रख दिया है और उसके बाद में यह साफा पूरा धिमी आच रखना है यानि कि सुसुम होते रहे और देखिए कितना मस्त है कम से कम 4 kg है इसमें ऐसे देखने में छोटा दिखता है लेकिन नजदिक से आइसे देखो बारा है हम दूर से वीडियो कर रहा है तो देखिए इसको खाने से क्या क्या फायदा मिलती है। अगर दही आप जमा करके खाते हैं तो पेट के जीतनी भी अचरा कचरा है वो रात के समय में बाहर निकल जाता है। और अतरी में मजबूती आती है लेकिन दही किसको खाना चाहिए किसको नहीं खाना चाहिए। भायस का दही खाने से जो हाई उमोटापा बढ़ता है। इसमें घी जो हाई बहुत आच्छा मत्रा में मिलता है। एक के जी समझे कि दही में सव डेर सग्राम घी निकल जाता है। और इसको खाने से तब्यत भी सही रहता है। और आखों की रोशनी बरकरार रहती है केल्सियम की कमी सरीर में नहीं होती है। लेकिन दही जब भी जमाना है तो आग पहीं रख दीजिए और उसको जोरन डाल दीजिए। यानि सुसुम रहे तो और आपको क्या करना है कि दही भात से नहीं खाना चाहिए क्यांकि वहानिये करता है। अगर खातने हैं थो ठोड़ा से रोटी खालीजिए भात खालीजिए पूरी और इखाके उसके बाद थो ठोड़ा सा खाईए तो वह अच्छा रहता है। और दही में जो है को दू कली लहसुन डालना चाहिए और एक हरी मिर्च अतब उसको चटनी बना करके उसमें मिक्स करके खाया जाएगा। तो समझें कि दाद खाज खुजली से बच पाएंगे। यही बताने वाला था मैं कि दाद खाज खुजली को बचाना है तो आप लोग को दू टीन कली लहसुन एक कीजी दही में और एक हरी मिर्च को पीस करके डाल दीजिए तब उसको खाईएगा थोड़ा सा तो आपको क कोई परकार की बीमारी नहीं होगी दोस्तों वीडियो दखना के लिए बहुत बहुत धने बाद इसी वीडियो की जानकारी चाहिए तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरू कि दाद खाज खुजली से बचना है तो यह वीडियो जरूर आपके लिए उत्तम है दाद खाज खुली एक बार हो गाई तो समझे की सरी जो है नुक्सान हो जाता है खराब हो जाता है तो इन सबी बिमारियों से बचने के लिए आप लोग को इलिए सर कर रहा हूं दोस्तों जहां भी रहीं मता दुर्गाज जी कि पास्याप लोग सहाल रहा है